नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं घी के बारे में कि घी बच्चों को कब से देना शुरू करना चाहिए, कितना देना चाहिए, कैसे देना चाहिए और कौन सा देना चाहिए। आगे इस वीडियो में हम यही सब डिस्कस करने वाले हैं, तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले घी आपको छः महीने का बच्चा जब हो जाता है उसके बाद शुरू करना है। छः महीने से पहले आपके बच्चों को घी की ज़रूरत नहीं होती और उसे देना भी नहीं चाहिए। तो छः महीने के बाद आप छोटे-छोटे अमाउंट में उसे घी देना शुरू कर सकते हैं। पर अगर आपका बच्चा लैक्टोज़ इंटॉलरेंट है, यानी कि उसको लैक्टोज़ से एलर्जी है, तो उस केस में आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और कोई भी घी वगैरह स्टार्ट करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर पूछना चाहिए। तो अगर आप बच्चे को घी देना स्टार्ट कर रहे हैं तो इस केस में क्या होता है कि वैसे तो हम भैंस के दूध का घी इस्तेमाल करते हैं, पर बच्चों के केस में आप कोशिश करिए कि गाय के दूध का ही घी यूज़ करिए। जब आप स्टार्ट कर रहे हैं बच्चे को घी देना तो गाय के दूध के से बना घी परफेक्ट होता है, आप उसको गाय के दूध का घी दें। साथ ही साथ आपको ये कोशिश करनी है कि जो आप बच्चे को घी दे रहे हैं वो घर में बना हो, ठीक है। आप दूध ला के घर में घी बनाइए बच्चे के लिए, तो वो सबसे बेस्ट रहता है। मैं अपने दोनों बच्चों के लिए कोशिश करती हूँ कि उन्हें पैकेट वाला घी ना दूँ, घर में ही बना हुआ घी मैं उनको देने की कोशिश करती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि बच्चे को कितना घी देना चाहिए। मैंने ये देखा है कि शुरुआत में ही बच्चे को पेरेंट्स जो हैं वो तीन चार चम्मच घी देना स्टार्ट कर देते हैं, तो इससे बच्चे को काफ़ी प्रॉब्लम भी हो जाती है, जैसे कि पेट गड़बड़ हो जाता है, लूज़ मोशन हो जाते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बच्चे को शुरुआत में सिर्फ एक चम्मच घी ही दें। यदि आपका बच्चा छः महीने से लेके एक साल तक है तो आपको सिर्फ उसे पूरे दिन में एक चम्मच ही घी देना है। और यदि आपका बच्चा एक साल से बड़ा हो गया है तो आप उसे दिन में दो चम्मच भी घी दे सकते हैं। अब ये समझना ज़रूरी है कि अगर आप बच्चे को घी देना चाहते हैं तो वो किस फॉर्म में दे। तो मान लीजिए आप कोई भी चीज़ बच्चे को बना के दे रहे हैं, जैसे खिचड़ी बना के दे रहे हैं, उपमा बना के दे रहे हैं, तो इसमें घी का तड़का लगाकर बच्चे को खाने के लिए दीजिए, या फिर जब खिचड़ी बन गई है तो ऊपर से उसे थोड़ा सा घी डाल दीजिए। यदि आप अपने बच्चे को पराठा बना के दे रहे हैं तो वो आप घी में बनाइए। तो कहने का मतलब ये है, जो भी चीज़ आप बच्चे को खाने को दे रहे हैं उसमें तेल या रिफाइंड ना यूज़ करके उसके लिए घी यूज़ करिए। बच्चे को दूध वगैरह में घी डाल के अभी मत दीजिए। जो भी पराठा हो गया, उपमा हो गया, खिचड़ी हो गई, जो भी चीज़ आप बना रहे हैं बच्चे के लिए उसमें आप घी डालिए, तो इससे बच्चे को भी घी के फ़ायदे अच्छे से मिल पाएंगे।
जब आप घी दे रहे हैं बच्चे को तो हमारे लिए ये समझना भी ज़रूरी है कि आखिर घी देने के फ़ायदे क्या-क्या हैं। तो आइए अब घी के फ़ायदों के बारे में जानते हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये है कि ये बच्चे को बहुत अच्छी एनर्जी प्रोवाइड करता है। कई बच्चे बहुत थके थके से रहते हैं, इसके मुकाबले घी खाना वाला बच्चा ज़्यादा एनर्जेटिक रहता है। नेक्स्ट इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है कि healthy weight gain. जो लोग, जो पेरेंट्स अपने बच्चों का वेट बढ़ाना चाहते हैं वो बच्चे की डाइट में घी ज़रूर शामिल करिए।
तीसरा फैक्टर है वृद्धि मतलब ग्रोथ।
घी में काफ़ी ज़रूरी विटामिन्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो बच्चे के लिए बहुत पौष्टिक होते हैं। जैसे कि विटामिन डी, ई और के बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है और ये तीनों विटामिन्स घी में पाए जाते हैं। तो इसके अलावा घी में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो बच्चे की बोन्स डेंसिटी को बढ़ाते हैं, मतलब जो बच्चे की बोन्स को मजबूत बनाते हैं। इसमें अच्छी मात्रा में क्योंकि कैल्शियम भी होता है, विटामिन डी भी होता है जो बोन्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है। एक और घी का फ़ायदा है कि बच्चे को घी से एक अच्छी इम्यूनिटी मिलती है। यदि आप बच्चे को गाय का घी देते हैं तो बच्चे को, जैसे जो बच्चे होते हैं जिनको जल्दी सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार आदि हो जाता है, तो आप उनको घी, गाय का घी देना स्टार्ट करिए। ये बच्चों में इम्यूनिटी को बहुत बूस्ट करता है। घी बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी माना जाता है, तो घी बच्चों को ज़रूर देना चाहिए। स्मृति और सहन शक्ति बढ़ाने के लिए, मतलब जो बच्चे घी खाते हैं उनमें स्मृति और स्मृति मतलब याददाश्त और स्टेमिना बढ़ाने में घी बहुत हेल्प करता है। फिर नेक्स्ट है कि घी से एक्जिमा, एक्जिमा जैसे मतलब खुजली, सूजन और त्वचा से जो रिलेटेड समस्याएँ होती हैं उनसे बचाव के लिए भी घी बहुत लाभकारी माना गया है। अभी तक तो हमने फ़ायदों के बारे में बात करा है, अब हम बात करेंगे नुकसान के बारे में कि अगर आप अपने बच्चे को लिमिटेड अमाउंट से ज़्यादा घी दे रहे हैं तो उसके क्या नुकसान हो सकते हैं। अगर आप अपने बच्चे को ज़रूरत से ज़्यादा घी दे रहे हैं तो ये मोटापे का कारण बनता है, मतलब ओबेसिटी बच्चों में फिर होने लगती है। मान लीजिए आपने दोपहर को बच्चे को खाने में ज़्यादा घी दे दिया कोई भी चीज़ बना के, तो इससे क्या होगा, बच्चे का पेट भरा भरा रहेगा और शाम को जब आपको जैसे कुछ खाने के लिए देना होगा तो उसके पेट भरे भरे की वजह से वो नहीं खाएगा, जिससे कि जो न्यूट्रिएंट्स उसको शाम मिलने वाले थे वो उसे नहीं मिलेंगे। तो इसलिए जितना ज़रूरी है उतना ही घी दीजिए। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में जाना कि घी कब से देना चाहिए, कितना देना चाहिए, कैसे देना चाहिए और कब देना चाहिए। तो होप आपसे इसको कुछ नॉलेज मिली होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you and bye bye.